नमस्कार दोस्तों, आज हम करेंगे new education policy 2020। पहले हम देख लेंगे कि पहले कौन-कौन सी पॉलिसीज़ लाई गई, अब इस पॉलिसी में मेजर स्ट्रक्चरल चेंजेस कौन-कौन से हैं और गवर्नमेंट इस education policy से क्या एक्सपेक्ट कर रही है। तो पहले कौन-कौन सी एजुकेशन पॉलिसीज़ लाई गई थी। जो फर्स्ट education policy थी वो 1968 में आई थी, जिसको इंदिरा गांधी गवर्नमेंट लेकर आई थी। 1986 में सेकंड education policy आई थी, जिसको राजीव गांधी गवर्नमेंट लेकर आई थी। 1992 में जो इस education policy को मॉडिफाई करा था पीवी नरसिम्हा राव ने, इसलिए कभी-कभी आपको इस education policy में कभी ऐसे देखने को मिल जाएगा 1986/1992। 2009 में Manmohan Singh ji right to education लेकर आए थे, आर्टिकल 21A, जिसमें 6 से लेकर 14 साल के जो स्टूडेंट थे उनके लिए एजुकेशन फ्री और कंपलसरी रख दिया गया था। अब 2020 में थर्ड education policy आई है इंडिया में, जिसको नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट लेकर आई है। अब हम बात करते हैं कि किस कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर ये हुआ है। तो फॉर्मर इसरो चीफ हैं कस्तूरी रंगन जी, इन्होंने 9 मेंबर जो है कमेटी को लीड करा है, जिसने प्रिपेयर करा है new education policy का ड्राफ्ट 2019 में। अब पार्लियामेंट में इसको पास करा गया है, जिससे ये बन गई है new education policy 2020। अब देखिए, एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो एजुकेशन है वो कंकरेंट लिस्ट में है। इसका मतलब है कि एजुकेशन के ऊपर जो लॉ है वो सेंटर और स्टेट दोनों बना सकते हैं। तो new education policy जो 2020 है ये रिकमेंडेटरी इन नेचर है, ये मैंडेटरी नहीं है। सेंटर और स्टेट की गवर्नमेंट दोनों को इकट्ठा काम करना पड़ेगा इसको अच्छी तरह इंप्लीमेंट करने के लिए। सेंटर जो है इसको फोर्स नहीं कर सकती है स्टेट्स के ऊपर, स्टेट की मर्जी के बिना ये education policy इंप्लीमेंट नहीं हो सकती है। अब हम बात करते हैं कि ये education policy लाने की ज़रूरत क्या पड़ी। देखिए, इंडिया ने अडॉप्ट करे थे एसडीजी गोल 2015 में, जिसमें 4 नंबर गोल है क्वालिटी एजुकेशन। इसमें इंडिया ने बोला था कि बाय 2030 इंडिया का क्या एम रहेगा, वो इंश्योर करेगा कि इंक्लूसिव और क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करे, जिसमें लाइफ लॉन्ग लर्निंग को प्रमोट करा जाएगा और सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी एजुकेशन में। तो अगर आपने एसडीजी गोल को अडॉप्ट करा है और आपने एम रखा है कि सबको एजुकेशन हमने प्रोवाइड करनी है और सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी देनी है एजुकेशन में, तो हमें पूरी की पूरी जो education policy इसको बहुत तरीके से रिकन्फिगरेशन करने की ज़रूरत थी। इसीलिए गवर्नमेंट जो है new education policy 2020 लेकर आई है। एक और बात की एजुकेशन सिस्टम जो इंडिया में है वो बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत में है। एक नेशनल एम्प्लॉयबिलिटी रिपोर्ट आई थी 2019 में, इसमें बोला गया था कि अप्रोक्सीमेटली 80% जो इंजीनियर हैं वो एम्प्लॉयबल ही नहीं है, कि उनके पास स्किल ही नहीं है कि हम उनको सीधा इंडस्ट्री में यूज़ कर सकें। पहले जो इंडस्ट्री में जो कंपनीज थी वो क्या करती थी, इंजीनियर्स को ट्रेनिंग देती थी, कुछ 6 महीने की, कुछ साल की, कुछ 2 महीने की, उसके बाद वो इंडस्ट्री में काम कर सकते थे। तो इन चीज़ों को जो दूर करने के लिए अब जो new education policy लाई गई है, इसमें रिसर्च वर्क को रखा गया, आपके स्किल के ऊपर फोकस करा गया है कि जो भी ग्रेजुएट होगा उसको सीधा हम इंडस्ट्री में यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि स्ट्रक्चर में क्या चेंज हुआ है। पहले 10+2 का स्ट्रक्चर था, 6 से 16 साल और 16 से 18 साल। अब क्या हुआ है, 5+3+3+4। इसका क्या मतलब है कि जो एज ग्रुप है 3 से लेकर 6 साल, जिसको हम बोलते हैं आंगनवाड़ी, प्री स्कूल, बाल वाटिका। ये पहले गवर्नमेंट स्कूल में इम्प्लीमेंट नहीं था, प्राइवेट स्कूल जो इसको इम्प्लीमेंट कर रहे थे। अब गवर्नमेंट ने इसको एक्सेप्ट कर लिया। अब पहले तीन साल को भी फॉर्मल एजुकेशन में इंट्रोड्यूस कर लिया गया है। अब गवर्नमेंट स्कूल्स में भी प्री स्कूल होंगे। देखिए, जो पहला स्टेज है उसको फाउंडेशनल स्टेज बोला गया है, जो आपकी तीन से लेकर आठ साल तक होगी। आठ से ग्यारह को प्रिपेरेटरी बोला गया है। मिडल जो स्टेज है वो ग्यारह से लेकर चौदह साल की एज में होगा और जो सेकेंडरी जो स्टेज है वो चौदह से लेकर अठारह साल के स्टूडेंट्स की होगी, जिसमें नाइन से लेकर ट्वेल्थ क्लास आएगी। अब इसमें जो मेजर चेंज है वो है कि पहले क्या था, हम इलेवंथ में जाके सब्जेक्ट सेलेक्ट करते थे, अब हमें नाइन्थ में सब्जेक्ट सेलेक्ट करने पड़ेंगे। ये हम आगे डिटेल में करेंगे ये कैसे होगा। तो पहले हम देखते हैं कि स्कूल एजुकेशन में मेजर चेंज क्या है। इस पॉलिसी में जो बड़ी बात बोली गई है वो है कि फिफ्थ ग्रेड तक जो एजुकेशन होगी वो मदर टंग में होगी। पूरे वर्ल्ड में ये रिसर्च करा गया कि जो बच्चे पहले अपने मदर टंग में एजुकेशन को स्टार्ट करते हैं, जो कंसेप्ट सीखते हैं, वो अच्छी तरह उसको अडेप्ट कर पाते हैं। तो इंडिया में भी इसी सिस्टम को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करी गई है। अब जो रिपोर्ट कार्ड मिलेंगे वो मार्क्स के बेस पे नहीं होंगे, वो स्किल के और कैपेबिलिटी के बेस के ऊपर होंगे। स्टूडेंट को जो कोडिंग है वो क्लास सिक्स से सिखाई जाएगी। काफ़ी कंट्रीज़ में इसको इम्प्लीमेंट करा गया है। तो काफ़ी अच्छे जो कोडर या प्रोग्रामर जो होते हैं वो फॉरेन कंट्रीज़ में होते हैं। इसका एक ये रीज़न माना गया है कि वो कोडिंग बहुत जल्दी स्टार्ट कर लेते हैं। तो इंडिया में भी क्लास सिक्स से जो है वो कोडिंग को स्टार्ट करा जाएगा। new education policy 2020 का एम है कि वो universal foundation literacy and numeracy in primary education को अचीव करेगी बाय 2025। इसका मतलब क्या है कि प्राइमरी एजुकेशन कंप्लीट होते ही बच्चे को क्या आना चाहिए, राइटिंग, रीडिंग, स्पीकिंग और आपको अर्थमेटिकल स्किल आने चाहिए। ये new education policy का एम है। अब हम देखते हैं कि हायर एजुकेशन में क्या चेंजेस आए हैं। देखिए, पहले हायर एजुकेशन को दो रेगुलेटरी बॉडी जो है वो कंट्रोल कर रही है, यूजीसी और एआईसीटीई। अब इन दोनों को ख़त्म कर दिया जाएगा, इसको मर्ज कर दिया जाएगा higher education commission of India में। अब सिंगल रेगुलेटर होगा, इसमें एक्सक्लूड करा जाएगा मेडिकल और लॉ की स्टडीज़ को। इन दोनों को छोड़ के बाकी सबको higher education commission of India regulate करेगा। अब हमने जो नया कंसेप्ट जो ऐड कराया four year multi disciplinary bachelor programme, इसका हम आगे देखेंगे। इसमें आपको मल्टीपल एग्जिट ऑप्शन मिलेंगे। एक और मेजर चेंज है कि एम फिल को ख़त्म कर दिया गया। पहले क्या होता था, डिग्री, एम ए, एम फिल और पी एच डी। अब एम फिल को ख़त्म कर दिया गया, अब डिग्री, एम ए और पी एच डी सीधा होगी। पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में यही कंसेप्ट को इंप्लीमेंट करा जाता है। पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद सीधा पी एच डी होती है। तो अब इंडिया में भी इस चीज़ को मान लिया गया, अब आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद सीधा पी एच डी होगी। तो इस टेबल में आपको क्लियर हो जाएगा कि NEP 2020 आने के पहले जो डिग्री कोर्सेज थे वो कैसे थे और अब डिग्री कोर्सेज कैसे होंगे। पहले हम बात करते हैं एग्जिट ऑप्शन के ऊपर। तो NEP 2020 के पहले डिग्री कोर्सेज में ये अवेलेबल नहीं था, कोई भी आपको एग्जिट ऑप्शन नहीं था। अगर आपने एक साल बीए में लगाया और आप ड्रॉप आउट कर जाते हो किसी वजह से, तो आपका वो एक साल बर्बाद हो जाएगा। तो अब क्या होगा, आप थ्री ईयर डिग्री का कोर्स कर रहे हो तो आपका जो एग्जिट ऑप्शन है वो आपको पहले साल के बाद और दूसरे साल के बाद में मिलेगा। जो फोर ईयर डिग्री में क्या मिलेगा आपको, जो exit option first year complete होने के बाद, सेकंड ईयर कंप्लीट होने के बाद और थर्ड ईयर कंप्लीट होने के बाद आपको एग्जिट ऑप्शन मिलेगा।
आपको डिग्री कैसे अवार्ड होगी? अगर आप new education policy 2020 के पहले बात करते हो, आपको पूरे का पूरा जो ड्यूरेशन है प्रोग्राम का वो कंप्लीट करना पड़ेगा डिग्री लेने से पहले। अब क्या होगा कि अगर आप पहला साल कंप्लीट करते हो, एग्जिट करते हो, तो आपको मिलेगा सर्टिफिकेट। अगर आप सेकेंड ईयर कंप्लीट करते हो तो आप एग्जिट करते हो तो आपको मिलेगा डिप्लोमा सर्टिफिकेट। और अगर आप तीनों साल कंप्लीट करते हो तो आपको डिग्री मिलेगी। अगर आप फोर्थ ईयर की बात करते हो तो आपको मिलेगी डिग्री विद रिसर्च ऑप्शन। तो सीधी बात है कि आपको मल्टीपल एग्जिट ऑप्शन मिल रहे हैं, आपको कोई भी साल बर्बाद नहीं हो रहा। अगर आप दो साल का करते हो आपको डिप्लोमा मिल जाएगा, तीन साल का करते हो आप डिग्री मिल जाएगा, अगर आप चार साल कंप्लीट करते हो तो आपको डिग्री विद रिसर्च मिल जाएगा। अब हम बात करें कि इसमें रिसर्च का क्या स्कोप है, तो NEP 2020 से पहले जो है रिसर्च का स्कोप जीरो है, लगभग जीरो है, कोई भी रिसर्च का ऑप्शन नहीं है। अगर हम बात करें तीन साल की डिग्री की, अब इसमें क्या किया आपने तीन साल की डिग्री करी, आपको डिग्री मिल गई। अब आप जब आप पोस्ट ग्रेजुएशन करोगे तो आपको दो साल का पोस्ट ग्रेजुएशन करना पड़ेगा। इसमें पहला साल आपको पढ़ाई का होगा, दूसरा साल रिसर्च का होगा। तो इसमें कुछ ऑप्शन है आपका रिसर्च का। अगर हम चार साल की डिग्री की बात करें तो चार साल डिग्री में आपका रिसर्च इंक्लूडेड है। तो इसके बाद जब आप पोस्ट ग्रेजुएशन करने जाते हो तो वहाँ पे आपको रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे आपको सिर्फ एक साल लगाना पड़ेगा और आपको पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं कि मास्टर डिग्री प्रोग्राम में क्या चेंजेस हुआ है। यहाँ पे दो टाइप की जो मास्टर डिग्रीज होंगी, एक दो साल की जिसमें एलिजिबिलिटी क्या होगी, आपकी तीन साल की जो डिग्री कोर्स होना चाहिए, तो आपको पहले साल जो है वो पढ़ाई करनी पड़ेगी और दूसरे साल में रिसर्च करनी पड़ेगी। और सेकंड टाइप है एक साल का मास्टर डिग्री प्रोग्राम। इसमें कौन एलिजिबल होगा, जो कैंडिडेट चार साल की बैचलर डिग्री करके आए हैं, क्योंकि वो रिसर्च पहले करके आए हैं इसलिए उनको रिसर्च करने की जरूरत नहीं है। इसमें वो एक साल में ही आपको जो है पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं कि और क्या चेंजेस आए हैं। अभी जो है रिसर्च कल्चर को प्रमोट करने की बात बोली है गवर्नमेंट ने, इसके लिए नेशनल रिसर्च फाउंडेशन को सेटअप करा जाएगा। हायर एजुकेशन में फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को एंट्री दी जाएगी। अब फॉरेन यूनिवर्सिटी इंडिया में जो है अपने कैंपस सेटअप कर सकते हैं। इसके लिए जो रिक्वायर्ड चेंजेस हो गए लॉ में वो इंडियन गवर्नमेंट कर देगी। अब सेटअप करे जाएंगे MIRU, multi disciplinary education and research universities. देखिए बाय 2040 जो सिंगल स्ट्रीम की यूनिवर्सिटीज़ है उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। कहने का मतलब जो सिर्फ इंजीनियरिंग करवा रही हैं अब वो इंजीनियरिंग नहीं करवाएंगी, अब उस, उसके साथ आर्ट्स भी करवाएंगी और और सब्जेक्ट भी करवाएंगी। सिंगल स्ट्रीम यूनिवर्सिटी का कंसेप्ट खत्म होने जा रहा है। अब जो भी यूनिवर्सिटी होंगी उनमें मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच होगी। अब एक चीज़ और इंट्रोड्यूस करी गई है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट। इसमें क्या है कि जितने साल भी आप पढ़ रहे हो आपको कुछ क्रेडिट्स मिलेंगे। इसको आसान करने के लिए मैं बताता हूँ कि मान लो आपने तीन साल का जो है बीए कोर्स आपने चूज़ करा, आपने पहले साल के बाद एग्जिट कर लिया, तो मान लो आपको दस पॉइंट मिले, तो उस दस पॉइंट को यूज़ करके आप किसी भी जगह पे सेकंड ईयर में एडमिशन ले सकते हो। ये बड़ा आसान हो जाएगा। कभी भी आप ड्रॉप करते हो तो आप अपने एकेडमिक जो बैंक क्रेडिट आपके अवेलेबल है उसको यूज़ करके आप आगे की पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हो।
Interdisciplinary combination of subject होगा। देखिए पहले क्या है तो कि पहले बड़ी हार्ड लाइन है कि आपने मेडिकल किसने रखा है, नॉन मेडिकल किसने रखा है और आर्ट्स किसने रखा है, कॉमर्स किसने रखा है, तो ये सब्जेक्ट बिल्कुल डिफरेंट है। अब ऐसा नहीं होगा। अब अगर मान लो आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री ऑप्ट करा है, तो आपको मैथ अच्छा नहीं लगता, तो मैथ की जगह पे आप कोई भी आर्ट्स का सब्जेक्ट ले सकते हो। तो जो हार्ड लाइन है उसको ख़त्म कर दिया गया है। अब इंटरडिसिप्लिनरी जो अप्रोच रहेगी, कोई भी सब्जेक्ट कोई भी चूज़ कर सकता है। अब ऐसा नहीं है कि आपको फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ मैथ लेना पड़ेगा तभी आप नॉन मेडिकल में आओगे, ऐसा कुछ नहीं है। अब अब सब्जेक्ट वाइज अप्रोच हो जाएगी, जो भी सब्जेक्ट आपको अच्छा लगता है आप उसको चूज़ करके अपना जो है कोर्स कंप्लीट कर सकते हो। अब हम बात करते हैं बोर्ड एग्जाम की। तो टेंथ और ट्वेल्थ में बोर्ड एग्जाम रहेंगे। आपको सेकंड चांस मिलेगा आपके स्कोर इंप्रूव करने के लिए। ऐसा नहीं है कि एक बार बोर्ड एग्जाम दे दिया तो आप दोबारा दे नहीं सकते हो, आप दोबारा दे सकते हो, आपको सेकंड चांस मिलेगा। अगर आपके स्कोर इंप्रूव होते हैं तो आपको नया डीएमसी मिल जाएगा। बोर्ड एग्जाम जो है वो डिफरेंट लेवल ऑफ एग्जाम आपको ऑफर करेगा। देखिए इसमें सिंपल बात है, मान लो आप टेंथ क्लास में आप बोर्ड का एग्जाम दे रहे हो, आपका मैथ अच्छा नहीं है, तो आप क्या करोगे, वहाँ पे आपको मैथ के ऑप्शन प्रोवाइड करेंगे, level one, level two, level three, जितने भी ऑप्शन वो प्रोवाइड करेंगे कि उनकी जो डिफ़िकल्टी लेवल होगा वो डिफरेंट होगा। तो आप अगर मैथ में अच्छा नहीं है तो आप कम डिफ़िकल्टी लेवल वाला एग्जाम चूज़ करके आप अच्छे स्कोर जो है वो ले सकते हो, वो आपको डीएमसी में मिल जाएंगे। अब आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिल गई सब्जेक्ट चूज़ करने की। पहले बात कर चुका हूँ कि अगर आप नॉन मेडिकल रख रहे हो तो ज़रूरी नहीं है आपको फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ रखना है, फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ आप कोई भी और सब्जेक्ट रख सकते हो। अब आपको जो सब्जेक्ट है वो नाइन्थ क्लास से चूज़ करने होंगे, जो हम पहले इलेवंथ क्लास में चूज़ कर रहे थे। अब वोकेशनल सब्जेक्ट को इक्वल वेटेज दी गई है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। <clears throat> तो देखिए पहले क्या होता था कि जो मेडिकल करते थे उनको मतलब ज़्यादा वेटेज मिलती थी, नॉन मेडिकल को उसको कम, कॉमर्स वाले को उसको कम, आर्ट्स वाले को उससे उससे कम। अब ऐसा नहीं है, अब वोकेशनल सब्जेक्ट आप कोई भी चूज़ कर सकते हो, कोई थिएटर का सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो, जो कोई भी, वो इक्वल होगा फिजिक्स के, इक्वल वेटेज मिलेगी उसको, ठीक है। अब क्या है, वोकेशनल सब्जेक्ट की जो वेटेज को उसको बढ़ाया गया, क्योंकि वोकेशनल सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं काम करने के लिए, स्किल डेवलप करने के लिए स्टूडेंट्स में, तो उनको कंप्लीट जो है इक्वल वेटेज दी गई है। अब क्या होगा कि एक नेशनल करिकुलर फ्रेमवर्क जो है वो बनाया जाएगा स्कूल एजुकेशन के लिए with the help of N C E R T. ये दो हज़ार बीस इक्कीस में इसको कंप्लीट कर लिया जाएगा। सिंगल स्ट्रीम जो इंस्टीट्यूट है उसको ख़त्म कर दिया जाएगा बाय 2040, पहले बात कर चुका हूँ मैं। अब कॉमन इंटरेस्ट एग्जाम होगा यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन के लिए। देखिए अब different university different different exam ले रही हैं। गवर्नमेंट ने ये डिसाइड करा कि स्टूडेंट बहुत ज़्यादा एग्जाम दे रहे हैं, अब एक सिंगल जो है एग्जाम होगा जिसके स्कोर के बेस के ऊपर सभी यूनिवर्सिटी एडमिशन देंगी। इसको कौन कंडक्ट करवाएगा? नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। और कॉमन इंटरेस्ट एग्जाम ये साल में दो बार होगा। अगर आप पहला आपका अच्छा नहीं हुआ तो ऐसा नहीं आपको अगले साल का इंतजार करना पड़ेगा, आपको सेम ईयर में दूसरी बार इसको देने की ऑप्शन रहेगी। जैसी टेट हो रहा है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट हो रहा है, दो बार हो रहा है साल में, तो ऐसा ही सेम रहेगा। अब हमने स्टूडेंट्स की बात कर ली, अब हम बात करते हैं टीचर्स की, जो इसको इम्प्लीमेंट करेंगे उसके लिए क्या चेंजेस हैं। तो इस पॉलिसी में ये रखा गया कि जो एम रहेगा हमारा वो थर्टी टू वन रेशो का रहेगा, तीस स्टूडेंट के पीछे एक टीचर होना चाहिए। हाई क्वालिटी रिसोर्सेज जो है दीक्षा पोर्टल पे अवेलेबल करवाए जाएंगे टीचर्स को, ताकि वो अच्छे से सीख के स्टूडेंट को सिखा सके।
इस पॉलिसी में एक बहुत बड़ी बात कही गई है कि अगर कोई भी स्टूडेंट टीचिंग को एज करियर ऑप्शन चूज़ करना चाहता है तो उसको सिंपल फोर ईयर इंटीग्रेटेड बीएड का कोर्स करना पड़ेगा और सीधा वो टीचिंग के लिए एलिजिबल हो जाएगा। पहले क्या होता था कि आप डिग्री करो, उसके बाद आप बीएड करो। अब ऐसा नहीं है, आप, आपको, आपको सीधा एक इंटीग्रेटेड बीएड प्रोग्राम मिलेगा जो चार साल का होगा, उसको कंप्लीट करने के बाद आप टीचिंग के लिए एलिजिबल हो जाओगे। तो ये है मेजर मेजर जो पॉइंट्स इस new education policy में। होप अभी आपको अच्छी तरह अंडरस्टैंड हुआ होगा कि क्या चेंजेस हुए हैं, कैसे टेन प्लस टू के जो सिस्टम को five plus three plus three plus four में चेंज करा गया है, कैसे हमने टीचर्स के लिए एक नया प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करा है जिसमें इंटीग्रेटेड बीएड आएगी, कैसे हायर एजुकेशन सिस्टम को चेंज करा गया है, कैसे फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को बोला गया कि आपका कैंपस सेटअप कर सकते हो, रिसर्च को प्रमोट करा गया है। इस पॉलिसी का जो पूरा एम है वो है कि रिसर्च वर्क के ऊपर काम करें, स्टूडेंट के स्किल इम्प्रूव हों, उनकी एम्प्लॉयबिलिटी इम्प्रूव हो और हम ग्लोबल स्टैंडर्ड के इक्वल अपने एजुकेशन सिस्टम को लेके जा सकें। So hope now you understand new education policy 2020। Thank you, thank you very much.